यहाँ पर हमने bina murgi के और bina bijli के gobar ke dher में से मुर्गी के अंडे से बच्चा निकालने की कोशिश की है। हालांकि ये experiment थोड़ा सा फेल हो गया है, लेकिन अंडा में से बच्चा तैयार हो रहा था। आप देखिए हमने क्या किया है और कैसे gobar ke dher से बच्चा निकालने की विधि होती है उसे किया है।
जो
तो दोस्तों पहले हम आपका स्वागत करते हैं b helpline YouTube channel पर, और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारे चैनल को और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नीचे कमेंट कीजिएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर आपके मन में कोई सवाल हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, जहाँ वीडियो के लास्ट में हम अपना व्हाट्सअप नंबर दे देंगे, वहाँ पर आप हमारे साथ व्हाट्सअप पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर एक गोबर के ढेर में थोड़ा सा गड्ढा खोद लिए हैं ताकि हम जान सकें यहाँ पर हीट कितनी है, बच्चे निकलने के लिए सही सैंतीस डिग्री से प्लस जा रहा है कि नहीं जा रहा है, क्योंकि अक्सर जो गोबर के ढेर होता है उसके थोड़ा सा नीचे काफ़ी टेम्परेचर होता है। तो यहाँ पर हमने कोशिश की है कि bina bijli के और bina murgi के बच्चे निकालें, और इसके लिए हमने गड्ढा खोद लिया। फिर उसका टेम्परेचर देखने के लिए थर्मामीटर को यहाँ पर हमने लगा दिया है टेम्परेचर देखने के लिए। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर अभी चौंतीस डिग्री है, देखिए पैंतीस डिग्री हो गया है, टेम्परेचर ऊपर जा रहा है। तो इसको हम देखते हैं कितना टेम्परेचर हो रहा है, कितना जाकर ये रुकता है। और इसमें ही हमने बच्चे निकालने हैं। यहाँ पर हम अंडा रखेंगे। तो यहाँ पर पहले टेम्परेचर देख लेंगे कितना टेम्परेचर इसका जा रहा है। यहाँ पर देखिए कुछ देर के बाद हमने देखा है सैंतीस डिग्री पॉइंट नौ पर लगभग अड़तीस डिग्री के टेम्परेचर है यहाँ पर। तो ये बच्चे निकालने के सही टेम्परेचर है, क्योंकि सैंतीस और अड़तीस डिग्री के बीच में ही टेम्परेचर को रखना चाहिए जो मुर्गी का बच्चा यहाँ पर तैयार होगा। तो हमने यहाँ पर गड्ढा खोल कर उसके ऊपर थोड़ा पुआल देकर ढक दिया है और यहाँ पर हम अंडे रखेंगे अंदर। यहाँ पर हम चार अंडे रखेंगे और चलिए इसके अंदर रख देते हैं। हमने देखिए गड्ढा खोद लिया है और ऊपर से ढक दिया है, नीचे से यहाँ पर होल्स रखा है यहाँ पर, और इसमें से हम यहाँ पर अंडे को रख देते हैं। तो वीडियो छोटी करने के लिए दोस्तों वीडियो को थोड़ी सी फास्ट कर देते हैं।
तो यहाँ पर हमारे अंडे रखे हुए अभी दो दिन हो चुके हैं। हर रोज़ हम इनका टेम्परेचर देखते हैं। टेम्परेचर सही बना के रखा है, टेम्परेचर डाउन होने लगता है तो गड्ढा थोड़ा और खोद कर उसे और अंदर की तरफ कर देते हैं। अंदर से ही हाथ से मिट्टी निकाल लेते हैं, अंडे निकालने की ज़रूरत नहीं है। अंदर से गोबर को थोड़ा हटा कर अंदर खोद देने से टेम्परेचर बढ़ जाता है। और दिन में इनको तीन बार अंडे को रोटेट ज़रूर कर देते हैं। रोटेट करने करने में और भी एक फ़ायदा है कि जब अब इसका मुंह खोलते हैं तो ताज़ी हवा जो होती है वो अंदर चली जाती है, तो उनको फ्रेश हवा मिलती है। और टेम्परेचर अगर आपके पास थर्मोमीटर नहीं है तो आप इस तरह भी अपने गर्दन के नीचे रख कर भी टेम्परेचर को देख सकते हैं कि अंडा का टेम्परेचर जो है सही है कि नहीं है। थोड़ा सा एक्सपीरियंस होने से महसूस हो जाता है कि अंडे का टेम्परेचर कितना हो सकता है। तो इस तरह से भी आप चेक कर सकते हैं। चलिए इसे को ज़्यादा देर बाहर नहीं रखेंगे, इसको अंदर कर देते हैं और फिर ऊपर से हम इसको वापस से बंद कर देंगे। तो इसी तरह से अंडे को रोज़ दो तीन बार, तीन कम से कम तीन बार अंडे को ज़रूर घुमाना है। टेम्परेचर मेंटेन किए रखना होगा। टेम्परेचर अगर ज़्यादा बढ़ता है थोड़ा सा मुंह खोल देंगे और कमने लगता है तो अंदर से थोड़ा सा गोबर को। तो यहाँ पर अभी तक हमारे अंडों के पाँच दिन हो चुके हैं। अंडे रखने के आठ से नौवें दिन में हम चेक करेंगे कैंडल लाइट से कि अंदर बच्चे तैयार हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो चलिए आठ नौ दिन के बाद हम इनको कैंडल लाइट करके देखेंगे। तो दोस्तों आज नौवां दिन था, हम आज कैंडल लाइट करने वाले थे, लेकिन इस भैंस ने, हमारी जो भैंस है, इसने यहाँ पर पैर रख कर जो अंडे थे सारे तोड़ दिए हैं। हमारे परिवार वालों ने एक अंडा बचा के रखा है, टूटा हुआ था लेकिन, और वो उठा के रखा है। तो अभी आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये है अंडा, ये भी टूट गया था तो उठा के रखा हुआ है। तो इसमें बच्चा तैयार हो रहा था और इस experiment के वीडियो को हम अधूरा अपलोड करने का कारण ये था कि हमने इसमें नौ दिन मेहनत की हैं। और क्या आपको ऐसे वाले experiment अच्छे लगते हैं तो हम इसको कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट लाएंगे। आप नीचे कमेंट कीजिएगा कि आपको इसका पूरा पार्ट चाहिए तो हम फिर से इसको पूरा बनाएंगे। तो दोस्तों अगर इस experiment का हम पूरा पार्ट बनाते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, वहां से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस experiment को पूरा देखने के लिए आप नीचे कमेंट करें ताकि हम इसका पूरा बनाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
हम अपने 15 साल के एक्सपीरियंस के साथ डॉक्टर संजीव कुमार, कृष्णा कन्हैया, नारायण और सरवन मंडल आपके पोल्ट्री फार्म में बर्ड्स पालन से लेकर उनके बीमारियों इलाज करने में सहायता करेंगे। अपनी समस्या हमें व्हाट्सएप पर भेजें। हमारा व्हाट्सएप नंबर नौ सात नौ एक ज़ीरो सात एक आठ तीन ज़ीरो है। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास के बेल आइकॉन को भी बजाएं।